नमस्कार दोस्तों, मैं अन्नू त्रिपाठी। यदि अभी भी आप लोगों को संगठन की अहमियत नहीं पता चल पा रही है तो इससे ज़्यादा अंधभक्ति को हम नहीं कह सकते। मैं आपको इतना बता दूं कि फर्रुखाबाद वाले मामले में जहां पर इंस्पेक्टर से लेकर एसपी तक सबकी हालात हालत पतली हो गई, क्योंकि ये संगठन की ताकत है, ये संगठन की हिम्मत है, ये संगठन की दम है। क्योंकि जिसका लीडर मजबूत होता है तो वो संगठन हमेशा सीना तान करके चलता है। और मैं आज आपसे बोलने आया हूँ, संगठन से जुड़े हुए सभी पदाधिकारी, संगठन से जुड़े हुए सभी सदस्यों को मैं नमस्कार करता हूँ। लेकिन याद रहे, मैं आप लोगों से बस एक ही बात कहता हूँ, जिस हिम्मत के साथ मैं खड़ा हूँ उसी हिम्मत के साथ आप खड़े रहिएगा, बाकी मैं समझ लूंगा। लेकिन हाँ, इस बात को भी याद रखना कि किसी भी तरह से कोई ऐसा कार्य मत करना जिससे इस संगठन की छवि खराब हो। संगठन की छवि खराब ना करें, ये आप सभी से निवेदन है। इस अहमियत को समझें। जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा, जो लोग इसकी अहमियत नहीं समझ पा रहे हैं, वो समझने का प्रयास करें, आगे पछतावा हो सकता है। इसलिए जल्दी ही कार्ड जरूर बनवा लें। आप भी हमारे सदस्य बने। सदस्य आप बनेंगे, मैं 100% गारंटी के साथ कहता हूं कि आपको उसका लाभ देने के लिए सदैव तत्पर आपकी सेवा में खड़ा रहूंगा। क्योंकि कार्ड से बेनिफिट ये होता है कि मैं आपको पहचानता हूं, मैं आपको जानता हूं कि आप हमारे संगठन के एक सदस्य हैं और आपकी मैं सेवा बड़े भाव से कर पाता हूं। लेकिन कई बार क्या होता है कि लोग हमारी हमसे दुश्मनी भी रखते हैं, लेकिन वक्त आने पर मुझसे अपना काम भी निकलवाते हैं। इसलिए सदस्यता कार्ड बहुत ज़रूरी है। जो लोग ये कह रहे हैं कि भैया हमारे थाने में कार्ड फ्री बन रहे हैं, आपको बता दें कि वो गवर्नमेंट कार्ड है। उस कार्ड को और मेरे कार्ड की अहमियत को समझ जिस दिन समझ जाएंगे उस दिन आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे कार्ड की अगर दो सौ रुपये कीमत हो सकती है तो उस कार्ड की औकात भी हो सकती है, क्योंकि आपसे सिर्फ खर्चा लिया जा रहा है, ना कि कोई कमाने का धंधा। गवर्नमेंट प्रूफ जो आईडी मिलता है उसमें आप एक नौकरी कर रहे हैं, लेकिन जो संगठन का कार्ड है उससे आपको एक पावर मिलता है। उस पावर के तहत आप पूरे उत्तर प्रदेश में उस कार्ड को डाल के जब चलेंगे तो आपका जो सम्मान होगा उसको पहचानेंगे। दूसरी बात, आपके पास मेन पावर होगा, आपके पास ताकत होगी। जो आजकल पीआरडी जैसे, होमगार्ड जैसे लोग जो संगठित हैं वो पावर से संगठित हैं। वो पावर Voice Of King आपको दे रहा है। तो अभी भी समय है, समय ना गंवाएं, एक साथ खड़े हो जाएं और हुंकार भर दीजिए। मैं आपसे वादा करता हूं, गली गली, हर थाने थाने बेगारी को बंद करा के मानूंगा। जय हिंद, जय भारत।